कक्षा सप्तम के सभी विद्यार्थियों का ऑनलाइन हिंदी पठन कार्यक्रम में स्वागत है। प्यारे बच्चों, क्या आप बता सकते हो कि मिट्टी के बर्तन बनाने वाले को क्या कहते हैं? मिठाई बनाने वाले को क्या कहते हैं? लोहे का सामान बनाने वाला क्या कहलाता है? जो चमड़े के जूते इत्यादि बनाता हो, उसे क्या कहते हैं? जो बाल बनाता हो, उसे क्या कहते हैं? और जो खेतों में खेती बाड़ी का काम करता है, उसे क्या कहते हैं? जी हाँ आपने सही कहा, मिट्टी के बर्तन बनाने वाले को कुम्हार कहते हैं, मिठाई बनाने वाले को हलवाई कहते हैं, लोहे का सामान बनाने वाले को लुहार कहते हैं, और जो चमड़े के जूते इत्यादि बनाता है उसे मोची कहते हैं, और जो बाल काटता हो या बनाता हो उसे, जो बाल बनाता हो या काटता हो उसे नाई कहते हैं, और जो खेतों में खेती बाड़ी करता हो उसे किसान कहते हैं। जी हाँ तो हमारा देश पहले से ही कृषि प्रधान देश रहा है। आज भी कुछ लोग खेती किसानी से ही अपना जीविका चलाते हैं, लेकिन आज देश में अनेक रोजगार के क्षेत्र विकसित हो रहे हैं, जिससे लोग अलग अलग रोजगारों से जुड़ गए हैं और हमारा देश खेती के लिए पूरी तरह से मानसून पर ही निर्भर करती है, जहां आज कई कारणों से मानसून समय पर न आने से खेती का काम सही पैमाने पर नहीं हो पा रहा। लेकिन हमारे देश के किसान बहुत मेहनती और जो सब लोगों को अन्न देते हैं, जिन्हें अन्नदाता भी कहा जाता है। तो बच्चों, आज हम अपनी पाठ्य पुस्तक ज्ञान सागर के पाठ पंद्रह में दिए गए अन्नदाता कृषक शीर्षक कविता का वाचन करेंगे। इस कविता के रचयिता पूरन चंद कांडपाल जी हैं। वे उत्तराखंड मूल के प्रसिद्ध साहित्यकार एवं कवि हैं। राजनीति शास्त्र में स्नातकोत्तर श्री कांडपाल जी रूढ़िवादी एवं विकास में बाधक परंपराओं का विरोध करते हैं। अंधविश्वास मिटाने, शहीदों को ना भुलाने, देश प्रेम की जागृति, बंधुआ मजदूर मुक्ति आदि कार्यों को करने की प्रधानता को अपना लक्ष्य बनाते हुए विगत दशकों में उन्होंने कई किताबें लिखी हैं। तो आज हम इस कविता में कवि के द्वारा किसान को नर के रूप में नारायण मानकर जो है उन्होंने उसके बारे में कई बातें कही है, वह हम पढ़ेंगे।
कविता इस प्रकार है। पौ फटते ही ज्यों मचाए विहग डाल पर शोर, शीतल मंद बयार जगाती, चल उठ हो गई भोर। कांधे रख हल चल पड़ा वह, वृषभ सखा संग ले अपने, जा पहुँचा निज कर्म क्षेत्र में, प्रातः लाली माँ से पहले। परिश्रम मेरा दीन धर्म है, मंदिर है मेरे खलिहान, पूजा वंदना खेत है मेरी, माटी में पाऊँ भगवान। कर्म भूमि के यज्ञ में संग है, सुतवित बनीता और परिवार, अन्न की बाली का दर्शन कर पा जाता मैं स्वर्ग का द्वार। मानव का तू है मसीहा, सबकी भूख मिटाता है, अवतारी तू इस मही पर परमेश्वर अन्नदाता है। कृषक तेरी ऋणी रहेगी सकल जगत की मानवता, यदि ना बोता अन्न बीज तू क्या मानव कहीं टिक पाता। जीवन अपना मिटा कर देता है तू जीवन औरों को, सुर संत संन्यासी गुरु सम है आराध्य तू इस जग को। धन्य है तेरे पंच तत्व को, जिससे रचा है तन तेरा, नर रूप नारायण है तू, तुझे नमन शत शत मेरा। तो इसे पूरन चंद कांडपाल जी ने लिखा है। अब हम इनके भावार्थों को देखते हैं। पौ फटते ही ज्यों मचाए विहग डाल पर शोर, शीतल मंद बयार जगाती, चल उठ हो गई भोर। तो किसान की परिश्रमशीलता को देखकर कवि कहते हैं कि बड़े सवेरे ज्यों ही पक्षी, विहग अर्थात पक्षी, पक्षी डाल पर शोर मचाते हैं, उसी समय ठंडी सुगंधित हवा बहकर सवेरा होने का संदेश देती है और लोगों को जगाती है कि उठो, सवेरा हो चुका है। कांधे रख हल चल पड़ा वह, वृषभ सखा संग ले अपने, जा पहुँचा निज कर्म क्षेत्र में प्रातः लाली माँ से पहले। कांधे अर्थात कंधा। तो मनोरम प्रभात बेला में किसान अपने कंधे पर हल रख कर खेत की ओर चल पड़ता है। उसके साथ उसके साथी बैल होते हैं, वृषभ अर्थात बैल होते हैं। वह आसमान में लाली फैलने से पहले ही अपने कर्म क्षेत्र खेत में जा पहुँचता है।
परिश्रम मेरा दीन धर्म है, मंदिर है मेरे खलिहान, पूजा वंदना खेत है मेरी, माटी में पाऊँ भगवान। कवि किसान के शब्दों में कहते हैं कि मेहनत ही मेरा धर्म और विश्वास है, मेरा खलिहान ही मेरा मंदिर है, जहाँ मैं उपासना करता हूँ। खेती करना ही मेरी पूजा वंदना है। मैं अपने खेत की मिट्टी में ही भगवान के दर्शन कर लेता हूँ। कर्म भूमि के यज्ञ में संग हैं सुतवित वनिता और परिवार। अन्न की बाली का दर्शन कर पा जाता मैं स्वर्ग का द्वार। इस कर्म भूमि के यज्ञ में अर्थात खेत में अन्न उपजाते समय मेरी पत्नी, मेरा बेटा, मेरा परिवार और मेरे पास जो भी धन है वह मेरा साथ देकर सहयोग करता है। खेत में उगी फसलों की बालियों का दर्शन करके मुझे लगता है कि मुझे स्वर्ग का द्वार मिल गया है। मानवता का तू है मसीहा, सबकी भूख मिटाता है, अवतारी तू इस मही पर परमेश्वर अन्नदाता है। मही अर्थात धरती। तो कवि किसान को ईश्वर के समान मानते हुए कहते हैं कि हे किसान, तू मानवता का स्वामी और उसे बनाए रखने वाला है। तू परिश्रम से फसल उगाकर धरती के प्राणियों की भूख शांत करता है। तू इस पृथ्वी पर ईश्वर का अवतार है। तू अन्न देने वाला ईश्वर है। कृषक तेरी ऋणी रहेगी सकल जगत की मानवता। यदि ना बोता अन्न बीज तू, क्या मानव कहीं टिक पाता। हे किसान, तुम्हारे अथक परिश्रम से उगाए अनाज को खाकर संपूर्ण संसार की मानवता तुम्हारा कर्जदार रहेगी। अगर तुम अनाज के बीज न बोते तो धरती पर मानवता न बचती, अर्थात अनाज के अभाव में भूख से लोग मर जाते।
जीवन अपना मिटा के देता है तू जीवन औरों को, सुर संत संन्यासी गुरु सम है आराध्य तू इस जग को। सुर अर्थात देवता और संत साधु संन्यासी घर गृहस्थी से दूर रहने वाले, सम समान, आराध्य जिसकी पूजा की जाए। कवि किसान को देखकर कहते हैं कि हे कृषक, तू अपना जीवन मिटाकर दूसरों को जीवन देता है, अर्थात खेत में तू इतना परिश्रम करता है कि तू अपने शरीर की परवाह नहीं करता है। तुम देवताओं, संतों, सन्यासियों और गुरुओं के समान ही इस संसार के द्वारा पूजे जाने योग्य हो। धन्य है तेरे पंच तत्व को, जिससे रचा है तन तेरा। नर रूप नारायण है तू, तुझे नमन शत शत मेरा। तेरा पांच तत्वों, अर्थात ये पांच तत्व हैं धरती, आकाश, जल, आग और वायु से बना शरीर धन्य है। तू अपनी इन इन महानताओं के कारण नर के रूप में नारायण अर्थात ईश्वर है। ऐसे नर रूपी नारायण को मैं सैकड़ों बार प्रणाम करता हूँ।